So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 15 सितंबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में किसे शिक्षा के क्षेत्र में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो, तो आंसर होगा नजमा अख्तर को। और ये कौन है? ये जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर हैं नजमा अख्तर, जिन्हें अभी हाल ही में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। और क्यों मिला इन्हें ये अवार्ड? तो उन्हें उनके शिक्षा को रोजगार से जोड़ने के लिए महान प्रयासों के लिए ये सम्मान मिला है। अच्छा, ये शांता थोटम का नाम आपने अभी सुना है। ब्रिक्स फोरम में वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड इनको मिला था। रामचंद्र गुहा, अभी 2023 के लिए एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार मिला, जबकि ललित नटराजन बाल श्रम उन्मूलन के लिए इकबाल मसीह पुरस्कार 2023 इनको मिला। अच्छा, इतना ही नहीं, 2023 के कुछ और इंपॉर्टेंट अवार्ड्स मैं आपको यहाँ पर रिवाइज कराऊंगा, जैसे कि अभी के आर गौरी अम्मा अवार्ड 2022 ये मिला था डॉक्टर एलिडा ग्वेरा को। ये क्यूबा देश की सोशल एक्टिविस्ट है। अभी यूएन हैबिटेट अवार्ड 2023 मिला उड़ीसा के जागा मिशन को, जिसका उद्देश्य क्या है, जो कि एक स्लम उन्नयन मिशन है। अभी असम वैभव पुरस्कार मिला था डॉक्टर तपन सेकिया को। गोल्डन कैलाशा अवार्ड मिला नोनेरा फिल्म को, ये राजस्थानी फिल्म है जिसके निर्देशक है दीपांकर प्रकाश। और 2022 का इकहत्तरवां मिस यूनिवर्स का खिताब जीता था Bonnie Gabriel, are Bonnie Gabriel ने, ये अमेरिका की है। अभी नंबर वन पुलिस थाना चुना गया था अस्का पुलिस थाने को, जो कि उड़ीसा के गंजम जिले का है। अभी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 ये मिला। संस्थागत श्रेणी में बात करें तो उड़ीसा के आपदा प्रबंधन प्राधिकरण और मिजोरम के लुंगलेई फायर स्टेशन को। और अभी ग्रेमी पुरस्कार की बात करें जो कि म्यूजिक यानी कि संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है, तो अभी ये भारतीय हैं रिकी केज, इनको मिला था इनकी एल्बम डिवाइन टाइड्स के लिए, और, और तीसरी बार इनको ये ग्रेमी पुरस्कार मिला है। तो ये सारे अवार्ड्स आप Current Affairs में पढ़ चुके हो, एक बार फिर से मैंने आपको रिवाइज करा दिया ताकि आपका रिवीजन हो जाए। अभी बढ़ते हैं आगे, चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में आयुष्मान भव अभियान को किसने शुरू किया? तो आंसर होगा द्रौपदी मुर्मू। तो अभी 13 सितंबर 2023 को हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने गुजरात में राजभवन से ये आयुष्मान भव अभियान और आयुष्मान भव पोर्टल को शुरू किया है। ये एक हेल्थ इनिशिएटिव है जिसका उद्देश्य क्या है? देश के हर गांव और कस्बे तक स्वास्थ्य सेवाओं को पहुंचाना। तो इस अभियान के तहत 17 सितंबर 2023 से 2 अक्टूबर 2023 तक, मतलब गांधी जयंती तक, देश भर में हेल्थ और वेलनेस सेंटर पर आयुष्मान मेला आयोजित किया जाएगा, जिसमें गरीब और मध्यम वर्गीय लोगों के स्वास्थ्य की जांच की जाएगी। अच्छा, इसी तरह से एक योजना आपको याद आएगी जो कि विश्व की हेल्थ केयर की सबसे बड़ी योजना है, आयुष्मान भारत योजना, जिसे आप प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भी कहते हो। अब पहली बात तो यहीं से दो प्रश्न बन जाएंगे आपके। ये योजना कब शुरू होती है? 14 अप्रैल 2018 को। कहां से शुरू होती है? रांची झारखंड से। इसमें कितना बीमा दिया जाता है? 5 लाख रुपए प्रति परिवार प्रति वर्ष बीमा दिया जाता है, स्वास्थ्य बीमा। और एक Current Affairs का प्रश्न बन जाएगा, अभी ये स्वास्थ्य बीमा को 5 लाख रुपए से बढ़ा करके 10 लाख रुपए कर दिया, यानी कि डबल कर दिया किस राज्य सरकार ने? तो आंसर होगा गुजरात ने। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आपको बता रहा हूं, क्योंकि पुराने स्टूडेंट्स को तो पता है कि 2014 से लेके अभी तक जितनी इंपॉर्टेंट आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं, जो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उनका एक छोटा सा वीडियो मैंने बना दिया है जिसमें इस योजना को भी हमने कवर किया। तो पहले तो एक बार उस वीडियो को आप जरूर देख लेना। वीडियो देखने के लिए सिंपल सा यूट्यूब पे सर्च करना central government schemes crack exam, video ऊपर ही ऊपर आ जाएगा। बाकी देखो, राष्ट्रपति जी से मैं आपको याद दिला दूं, एक तो अभी सूरीनाम का सर्वोच्च सम्मान इनको मिला था जिसको कहते हैं grand order of yellow star, और इनके ऊपर एक बुक आई थी अभी, जिस बुक का नाम है Draupadi Murmu from tribal hinterland to Raisina hills, जिसको लिखा किसने? कस्तूरी रे ने लिखा। और अभी प्रेसिडेंट ने ही 7वें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन किया था मध्य प्रदेश के भोपाल में। और अभी इन्होंने उत्कर्ष और उन्मेषा उत्सवों का उद्घाटन भी किया था मध्य प्रदेश के भोपाल में ही। उससे पहले इन्होंने असम के काजीरंगा नेशनल पार्क में गज उत्सव का भी आयोजन किया था। तो इस तरह से अभी राष्ट्रपति जी जो आपकी Current Affairs में बनी हुई थी वो मैंने आपको रिवाइज करवा दिया, ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में पंजाब का पहला स्कूल ऑफ एमिनेंस ये कहाँ पे खोला गया? तो आंसर होगा अमृतसर। तो अभी पंजाब के अमृतसर में स्कूल ऑफ एमिनेंस परियोजना के तहत राज्य के पहले स्कूल ऑफ एमिनेंस का उद्घाटन किया गया। अब आप सोच रहे होंगे ये स्कूल ऑफ एमिनेंस क्या है भाई? तो देखो, सरकारी स्कूलों को और हाइब्रिड करना, उन्हें डिजिटलाइज करना, यानी कि स्मार्ट स्कूल में कन्वर्ट करना, यही स्कूल ऑफ एमिनेंस का उद्देश्य है। अच्छा देखो, यहाँ पे एक फायदा मैं आपको बताता हूँ। हमने जो Current Affairs की रिवीजन वाली क्लास स्टार्ट की है, जिसमें हम जनवरी 2023 से Current Affairs का रिवीजन कर रहे हैं। अब समझो उसका फायदा क्या है। जैसे कि इस क्वेश्चन को हमने पढ़ा और एक्चुअली में इस साल के स्टार्टिंग में इस परियोजना को पंजाब ने शुरू किया था और वो क्वेश्चन उस रिवीजन वाले वीडियो में भी मैंने कवर किया है। तो जब आप वो वीडियो देखोगे, और ये daily current affairs का तो आप देख ही रहे हो, तो वहां पे भी वो क्वेश्चन आपको मिलेगा और ये daily current affairs में क्वेश्चन आपने पढ़ लिया, यहाँ पे भी आपको मिला, तो आपके दिमाग की बत्ती जलेगी कि यार ये प्रश्न तो अपन ने वहां पे भी पढ़ा था। इसका मतलब क्या होगा, आपका दिमाग चीजों को लिंक करना स्टार्ट कर देगा और इससे फायदा क्या होगा कि आप चीजों को लंबे समय तक याद रख पाओगे, आपको चीजें आसान लगने लगेगी।
तो जो आपकी daily current affairs की रिवीजन वाली क्लास हमने स्टार्ट की है, जिसमें 10 से 15 मिनट में आपके लेता हूं और लगभग 50 से 60 क्वेश्चन में आपको रिवाइज करवाता हूं, तो वो वीडियो किसी भी कीमत पे मिस मत करना, क्योंकि ऐसा वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगा। पेड वीडियोस मिल जाए लेकिन फ्री में तो आपको कहीं नहीं मिलेगा, तो इसका फायदा जरूर उठाना। जैसे अभी रिवीजन वाली क्लास हमने क्लास हमने लगभग पांच कवर कर ली है, तो वो पांचों आपकी देखी हुई होनी चाहिए। रेगुलरिटी आपको बना के रखनी है। बाकी पंजाब की बात हुई है तो पंजाब की कैपिटल होती है चंडीगढ़, मुख्यमंत्री हैं भगवंत मान और गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। और आपको याद है राइट टू वॉक पॉलिसी को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य ये भी बना था पंजाब। और याद रखना रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारतीय वायुसेना विरासत केंद्र का उद्घाटन कहां पे किया था? चंडीगढ़ में ही। और अभी पंजाब के पांच बार के मुख्यमंत्री रहे प्रकाश सिंह बादल का निधन हो गया। और अभी झिंगा मेले का आयोजन ये भी हुआ था पंजाब में। अभी चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम बदल के भगत सिंह जी के नाम पे कर दिया गया। अभी यहीं पे एक विधायक एक पेंशन योजना भी शुरू हुई थी। अभी माघी मेले उत्सव का आयोजन भी हुआ था पंजाब में ही। और हाँ, एशिया का सबसे बड़ा कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट ये कहाँ पे बना? पंजाब के संगरूर में। तो ध्यान रखना ये पॉइंट्स बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में राष्ट्रीय hindi दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 14 सितंबर को। तो हर साल 14 सितंबर को भारत में नेशनल hindi डे के रूप में मनाया जाता है। और 14 सितंबर को ही क्यों? क्योंकि 14 सितंबर 1949 को hindi की देवनागरी लिपि को हमने अपनी आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया था। और किस अनुच्छेद के तहत? 343। और इस दिन को पहली बार हमने मनाया 1953 में, 14 सितंबर 1953 को। अच्छा, ये तो राष्ट्रीय hindi दिवस हो गया, नेशनल hindi डे। एक विश्व hindi दिवस भी होता है जो हम मनाते हैं 10 जनवरी को। और वो 10 जनवरी को क्यों मनाते हैं? क्योंकि 10 जनवरी 1975 1975 को पहला hindi सम्मेलन हुआ था। कहाँ पे? नागपुर में। और अगर मैं आपसे पूछूं, अभी फरवरी में 12वां विश्व hindi सम्मेलन ये कहाँ पे हुआ था? फिजी देश में। और hindi में एमबीबीएस की पढ़ाई करवाने वाला पहला राज्य कौन सा बना? मध्य प्रदेश। वैसे विश्व hindi सचिवालय ये कहाँ पर स्थित है? मॉरिशस में। और वर्तमान में कितनी शास्त्रीय भाषाएं हैं? क्लासिकल लैंग्वेजेस छह हैं। कौन कौन सी है? तमिल है। तमिल पहली शास्त्रीय भाषा थी जिसे जोड़ा गया था 2004 में। उसके बाद तेलुगु आई, मलयालम, कन्नड़, संस्कृत और सबसे नवीनतम अगर पूछें तो वो उड़िया है, 2014 में जोड़ा गया था। और आपको याद है साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 इसमें hindi का मिला था बद्री नारायण को उनके कविता संग्रह तुमड़ी के शब्द के लिए। अच्छा, भारत की स्थानीय भाषाओं को डिजिटल दुनिया में बढ़ावा देने के लिए अभी प्रोजेक्ट एलोरा ये शुरू किया था किसने?
माइक्रोसॉफ्ट ने। और अगर मैं आपसे पूछूं कि मूल संविधान में आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं थी, तो आंसर होगा चौदह थी। और अब कितनी है? अब तो बाईस भाषाएं हैं। तो इसमें पंद्रहवीं भाषा बनी थी सिंधी इक्कीसवें संविधान संशोधन के तहत। फिर सोलहवीं, सत्रहवीं और अठारहवीं बनी थी नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी इकहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत। फिर उन्नीसवीं, बीसवीं, इक्कीसवीं और बाईसवीं ये बनी थी बोडो, डोंगरी, संथाली और मैथिली बानवे बानवे संविधान संशोधन के तहत। तो इस तरह से अब आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? बाईस हैं। तो ये जो एक्स्ट्रा फैक्ट्स मैंने आपको बताया इनको भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में पांचवी राष्ट्रीय व्हील चेयर रग्बी चैंपियनशिप 2023 का विजेता कौन सा राज्य रहा? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। तो पांचवी राष्ट्रीय व्हील चेयर रग्बी चैंपियनशिप 2023 जो कहां पे हुई थी? पुणे के बालेवाड़ी में। इसको महाराष्ट्र ने जीत लिया कर्नाटक को हरा करके। और अभी आपको याद होगा जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पांचवा संस्करण हुआ था, कहां पे? मध्य प्रदेश में, जिसका शुभंकर यानी कि मैस्कोट था आशा, उसमें भी विजेता रहा था महाराष्ट्र। अच्छा, कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको रिवाइज कराऊं तो अभी देवधर ट्रॉफी, इसको साउथ जोन ने जीता ईस्ट जोन को हरा करके। एक दलीप ट्रॉफी हो गया, इसको भी साउथ जोन ने जीता था लेकिन हराया था वेस्ट जोन को। एक रणजी ट्रॉफी हो गया, इसको सौराष्ट्र ने जीता बंगाल को हरा करके। और एक ईरानी ट्रॉफी हो गया, इसको शेष भारत ने जीता मध्य प्रदेश को हरा करके। और इन सब का संबंध क्रिकेट से है। बाकी अभी 76 नंबर की संतोष ट्रॉफी, इसको जीता कर्नाटक ने मेघालय को हरा करके। और अभी बत्तीसवां डूरंड कप हुआ था कोलकाता में, इसको मोहन बागान ने जीता ईस्ट बंगाल को हरा करके। इनका संबंध फुटबॉल से है, तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में भगवान की आत्मकथा नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा लेना कुमार ने। तो फिल्म फेयर पुरस्कार विजेता है लेना कुमार और अभी इन्होंने आत्मबोध पर अपनी पहली पुस्तक जारी की है जिसका नाम रखा है द ऑटोबायोग्राफी ऑफ गॉड, यानी कि भगवान की आत्मकथा। बाकी नीरजा चौधरी जानते हो, हाउ पीएम डिसाइड नाम से बुक लिखी। सरिका भारद्वाज ने अ फूल्स एनर्जी नाम से बुक लिखी और Ranjit Pratap as the wheel turns नाम से बुक लिखी। अच्छा, यहाँ पे कुछ और बुक्स मैं आपको रिवाइज कराऊं तो अभी ए के भट्टाचार्य, अभी इन्होंने भारत के वित्त मंत्री स्वतंत्रता से आपातकाल तक नाम से बुक लिखी। उल्टा पढ़ते हैं चलो। रिंग साइड नाम की बुक को लिखा विजय दर्डा ने। The Yoga Sutra for children नाम की बुक को लिखा Rupa Pai. Guts amidst blood bath नाम से बुक लिखी Aditya Bhushan. The golden year नाम से बुक लिखी Ruskin Bond. Made in India 75 years of business and enterprise नाम से बुक लिखी अमिताभ कांत। रिफ्लेक्शन नाम से बुक लिखी श्री नारायण वाघुल ने। स्मोक एंड एशेज नाम से बुक लिखी Amitabh Ghosh. Sachin at the rate fifty celebrating a maestro नाम से बुक लिखी बोरिया मजूमदार। और ग्राफिक उपन्यास अजय टू योगी आदित्यनाथ इस बुक को लिखा शांतनु गुप्ता ने। ये बुक तो अभी हमने कई बार पढ़ी है, तो ये ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे।
चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल ने सरपंच संवाद मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया? तो आंसर होगा असम। तो असम के राज्यपाल कौन? गुलाब चंद कटारिया। अभी इन्होंने असम के गुवाहाटी के राजभवन में क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के एक मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम है सरपंच संवाद, इसको लॉन्च किया है। तो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया इसने पूरे भारत में लगभग ढाई लाख सरपंचों को जोड़ने के उद्देश्य से एक पहल के रूप में एक एप्लीकेशन को लॉन्च किया है जिसका नाम ये है सरपंच संवाद, जो नेटवर्किंग, ज्ञान प्रसार और सहयोग के लिए एक समग्र मंच के रूप में कार्य करेगा। मतलब इसके माध्यम से सरपंच अपने गांव में विकासात्मक गतिविधियों पर प्रकाश डाल सकते हैं, सर्वोत्तम प्रथाओं के बारे में जान सकते हैं और देश भर में कनेक्शन को बढ़ावा दे सकते हैं। अब बात यहाँ पे असम की है तो ये रहा मैप में असम। देखो असम की कैपिटल हो गई दिसपुर, मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा हो गए और गवर्नर हैं गुलाब चंद कटारिया। असम में आपको याद होगा वांचुआ महोत्सव मनाया मनाया जाता है। वैसे कामाख्या देवी का मंदिर भी यहीं पर है जहाँ पे अम्बुबाची का मेला लगता है। और यहीं पे आपको काजीरंगा नेशनल पार्क मिलेगा, और जो अभी न्यूज़ में है काफ़ी, क्योंकि इसकी पहली महिला क्षेत्र निदेशक बनी थी डॉक्टर सोनाली घोष। और याद रखना सैटेलाइट फ़ोन से लैस होने वाला भारत का पहला नेशनल पार्क भी यही है, काजीरंगा नेशनल पार्क। और यहीं पे अभी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने गज उत्सव का उद्घाटन भी किया था। वैसे असम में नेशनल पार्क कितने हैं, ये अच्छा प्रश्न है। अब सात हो चुके हैं, पहले पांच थे। तो देखो एक प्रश्न ये भी बन जाएगा कि असम का सबसे नवीनतम नेशनल पार्क, सातवां नेशनल पार्क, या फिर यूं कहूं कि देश का सबसे नवीनतम नेशनल पार्क तो भी यही है, नाम है देहिंग पटकई नेशनल पार्क। इससे पहले छठवां बना था रायमोना नेशनल पार्क। बाकी के पांच कौन कौन से हैं? एक तो ये काजीरंगा नेशनल पार्क हो गया जो कि एक सिंग वाले गेंडू के लिए फेमस है, एक Nameri national park, Manas national park, Dibru Saikhowa national park और औरंग नेशनल पार्क हो गया। और अभी असम सरकार ने ही स्वच्छ जिले को पुरस्कृत करने के लिए मोदी अवार्ड भी शुरू किया। अभी असम के चोकुआ चावल, जिसे जादुई चावल भी कहते हैं, उसको जीआई टैग मिला था। और डीजी यात्रा सुविधा प्राप्त करने वाला उत्तर पूर्व का पहला हवाई अड्डा बना था असम का गोपीनाथ बारदोलाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपके असम से, इनको ध्यान बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में किस राज्य के विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट दिया गया? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश में है ये विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन, जिसको अभी पर्यावरण मानकों में सुधार और यात्रियों को पर्यावरण के अनुकूल सेवाएं प्रदान करने के लिए भारतीय ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल के द्वारा ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया। और आपको बता दूं कि इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल के इस green railway station rating system का उद्देश्य क्या है, तो रेलवे स्टेशनों में ग्रीन कंसेप्ट यानी कि हरित अवधारणाओं को अपनाने के लिए प्रेरित करना, उन्हें मोटिवेट करना। और Railway की बात है तो सबसे पहला पॉइंट और लेटेस्ट Current Affairs का प्रश्न तो यही है कि अभी Railway बोर्ड की पहली महिला चेयरमैन और सीईओ कौन बनी है? तो आंसर होगा जया वर्मा सिन्हा। रेल मंत्री आप जानते ही हो अश्विनी वैष्णव है और पहले रेल मंत्री थे जॉन मथाई। बाकी देखो अभी आपको याद होगा देश का पहला पिंक स्टेशन ये कौन सा बना था? मुंबई डिवीजन का माटुंगा स्टेशन। और आप जानते हो मुंबई के भायखला रेलवे स्टेशन को अभी यूनेस्को एशिया पैसिफिक अवार्ड से सम्मानित किया गया था। अच्छा वैसे अभी आरपीएफ Railway प्रोटेक्शन फोर्स के डायरेक्टर जनरल बन गए मनोज यादव, ये नया अपॉइंटमेंट है। और याद रखना तेलंगाना में देश की सबसे बड़ी निजी रेल कोच फैक्ट्री का उद्घाटन किया गया। कहाँ पे? तेलंगाना के हैदराबाद में। और कंपनी का नाम है Medha Servo Drives Private Limited. वैसे भारत में चार रेल कोच फैक्ट्रीज हैं, चेन्नई में, कपूरथला पंजाब, रायबरेली यूपी और लातूर महाराष्ट्र में। ये भी मैंने आपको बता दिया, ये स्टैटिक हो गया है ना, ये ध्यान रखना। बाकी अभी 100% विद्युतीकृत Railway नेटवर्क वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? हरियाणा बना। और आपको याद हो तो Railway ने अपने दो लक्ष्य रखे थे कि पूरी तरह से इलेक्ट्रीफाइड हो जाएंगे हम, उसका टारगेट हमारा 2023 है, और पूरी तरह से ग्रीन एनर्जी पर चलने लगेंगे हम, उसका टारगेट था 2030 का। और दुनिया का भी सबसे लंबा Railway प्लेटफॉर्म ये कहाँ पे बना? कर्नाटक के हुबली में श्री सिद्धरुदा रेलवे स्टेशन पे, जिसकी लंबाई 1507 मीटर है। और अभी मुंबई के चर्च गेट रेलवे स्टेशन का नाम बदल के सीडी देशमुख के नाम पे रख दिया गया। इंपॉर्टेंट नाम है क्योंकि आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर थे ये। और अभी संपर्क क्रांति एक्सप्रेस का नाम बदल के अक्षरधाम एक्सप्रेस कर दिया गया। अहमदाबाद और दिल्ली के बीच में चलती है ये। और अभी हाइड्रोजन संचालित ट्रेन को शुरू करने वाला एशिया का पहला और दुनिया का दूसरा देश बना था चाइना, जबकि दुनिया का पहला देश इस मामले में है जर्मनी। अच्छा वैसे भारत में फादर ऑफ Railway किसे कहा जाता है? लॉर्ड डलहौजी को, क्योंकि इन्हीं के समय भारत की पहली ट्रेन चली थी मुंबई से ठाणे, 1853 की बात है। और अगर मैं आपसे पूछूं कि हमारी पहली वंदे भारत ट्रेन कहां से कहां चली? दिल्ली से वाराणसी। वंदे भारत ट्रेन जिसका निर्माण इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई में, ये भारत की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन है, जिसे पहले ट्रेन 18 के नाम से जाना जाता था। याद रखना भारत की पहली बिना इंजन वाली ट्रेन पूछे तब भी यही उत्तर होगा, मतलब इसमें अलग से कोई इंजन नहीं है, ये इसका मतलब हो गया। और अगर पूछे कि दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत कहाँ से कहाँ चली? मैसूर से चेन्नई चली थी। और अगर पूछे कि वंदे भारत का संचालन करने वाली एशिया की पहली महिला लोको पायलट का नाम बताओ, तो आंसर होगा सुरेखा यादव। तो यहाँ पे ये Railway से संबंधित काफ़ी सारे पॉइंट्स मैंने आपको रिवाइज करा दिए, लगभग 10-15 पॉइंट, इनको ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। और हाँ गाइज, अगर सेशन को अभी भी आपने लाइक नहीं करा तो लिख तो लाइक ज़रूर कर दिया करें, ठीक है। अगर आप भूल जाते हो तो मैं आपको बीच में याद दिला देता हूँ, तो कर दिया करो। और हाँ, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना मत भूला करो। एक बार अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर ज़रूर किया करो, या जो भी आपका स्टडी ग्रुप होता है व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम पे, कहीं पर भी अगर स्टडी ग्रुप से आप जुड़े हैं तो एक बार वीडियो को शेयर ज़रूर करना दोस्त, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। अगर आप लोग शेयर करते हो नए स्टूडेंट्स आपके दोस्त हमारे हमारे साथ जुड़ते हैं तो मुझे भी काम करने में और मोटिवेशन मिलता है और वो मेरा मोटिवेशन आपको मेरे काम में दिखेगा, जिससे आपको बेनिफिट होगा। वो कहते हैं ना एक मुहावरा, जैसा करोगे वैसा पाओगे, जैसा बीज बोओगे वैसा फल पाओगे। तो यहाँ पे वीडियो को आप लोग शेयर करोगे तो उसका बेनिफिट ओवरऑल फाइनल आप ही को देखने को मिलेगा। और मेरी ये बात हमेशा याद रखना आप कि जैसा बीज बोएंगे वैसा फल पाएंगे। अभी बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए 2023 में किस किले पर नौसेना दिवस मनाया जाएगा? तो आंसर होगा सिंधु दुर्ग किले पर। वैसे हम नौसेना दिवस नेवल डे कब मनाते हैं? 4 दिसंबर को। तो पाकिस्तान के खिलाफ 1971 के युद्ध के दौरान कराची बंदरगाह पर भारतीय नौसेना के हमले की याद में हम इस दिन को मनाते हैं। और इस साल नौसेना दिवस समारोह ये महाराष्ट्र के सिंधु दुर्ग किले में मनाया जाएगा। आपको बता दूं, इस दुर्ग को 17वीं शताब्दी में मराठा शासक छत्रपति शिवाजी महाराज ने बनवाया था और पिछले साल नौसेना दिवस हमने विशाखापत्तनम में मनाया था, तब पहली बार इसे हमने दिल्ली के बाहर मनाया था। वैसे नेवल चीफ हमारे कौन है? आर हरि कुमार है। अगर मैं पूछूं आर्मी चीफ हमारे कौन है? विवेक राम चौधरी हैं। और एयरफोर्स डे हम 8 अक्टूबर को मनाते हैं, जबकि आर्मी चीफ हमारे मनोज पांडे हैं और आर्मी डे हम 15 जनवरी को मनाते हैं। हमारे सेकंड नंबर के CDS chief of defence staff कौन है? अनिल चौहान है। पहले कौन थे? बिपिन रावत जी थे। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ, भारत ने किस देश से C two ninety five transport aircraft खरीदे हैं? तो आंसर होगा स्पेन। तो सी टू नाइन्टी फाइव ये एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, मतलब ये ट्रांसपोर्ट के काम आएगा हमारी सेना में, जैसे कि सैनिकों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेकर के जाना हो या उनके सैन्य उपकरणों को ले जाना हो, तो इसके लिए इसका इस्तेमाल होगा। कितने खरीद रहे हैं हम? 56, जिनमें से 16 तो स्पेन में ही बनेंगे और बाकी 40 ये गुजरात के वडोदरा में स्थित टाटा और एयरबस के जॉइंट वेंचर प्लांट में बनेंगे। स्पेन की कैपिटल क्या होती है? मैड्रिड होती है। करेंसी यहाँ की यूरो है। प्रधानमंत्री है पेड्रो संचेज। आपको जरूर याद होगा अभी जो फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 हुआ था, कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में, जिसका मैस्कॉट यानी कि शुभंकर तजुनी था, जो कि रिप्रेजेंट करता है एक पेंगुइन को। तो इसको स्पेन ने ही जीता था इंग्लैंड को हरा के। और साथ में याद रखना एक प्रश्न कि 2025 में जो मैड्रिड इंटरनेशनल बुक फेयर होगा उस उसमें इंडिया को थीम कंट्री के रूप में इनवाइट किया गया है। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा था, अभी सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग में सर्वश्रेष्ठ देश का खिताब मिला है लगातार दूसरी बार स्विट्जरलैंड को, भारत 30वें स्थान पर है। फिर पूछा किलाउआ ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ, कहां पर है? ये हवाई द्वीप पर है अमेरिका में। फिर पूछा डॉली भेड़ क्लोन के निर्माता का निधन हो गया, उनका नाम बताइए, तो आंसर होगा इयान विलमोट। और फिर पूछा भारत की सुप्रीम कोर्ट ने न्यायिक सहयोग के लिए किसके साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए, तो आंसर होगा सिंगापुर। फिर पूछा अभी किस नगर निगम में आम लोगों के लिए कैश फॉर वेस्ट योजना शुरू की, तो आंसर होगा पटना नगर निगम।
फिर पूछा अभी दक्षिण दक्षिण सहयोग के लिए संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया गया? 12 सितंबर। फिर पूछा नैस्कॉम के उपाध्यक्ष बने कौन? सिंधु गंगाधरन। फिर पूछा ऑस्ट्रेलिया में भारत के अगले उच्चायुक्त बने कौन? गोपाल बागले। और फिर पूछा अभी सबसे तेज 150 वनडे विकेट तक पहुंचने वाले पहले भारतीय स्पिनर कौन बने? कुलदीप यादव। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था कि लगातार दूसरे साल 2022 tree cities of the world के रूप में किसे मान्यता दी गई, तो आंसर होगा मुंबई को। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब यह रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।